प्रदेश के सरकारी स्कूलों में अब बच्चे अपनी पढ़ाई के साथ साथ आपस में मिलकर किचन गार्डन भी विकसित करेंगे, ताकि मिड डे मील में ताज़ी और स्वादिष्ट सब्जियाँ मिल सकेंगी। इससे बच्चों के पोषण का स्तर भी बढ़ेगा। स्कूलों में उपलब्ध भूमि का उपयोग करते हुए किचन गार्डन से प्राप्त सब्जियों को मिड डे मील योजना के तहत भोजन पकाने में उपयोग में लिया जाएगा। इससे विद्यार्थियों को बागवानी का अनुभव भी मिलेगा। ये किचन गार्डन्स ज़िले के 111 स्कूलों में बनाए जाने हैं। इनमें से अट्ठानवे स्कूलों में किचन गार्डन बना दिए गए हैं। इन किचन गार्डन में लौकी, मूली, गाजर, पुदीना, धनिया, टमाटर, अरबी, आलू, मीठा नीम के साथ फल उगाए जा रहे हैं। आगामी दिनों में मौसम के मुताबिक भी सब्ज़ियाँ उगाई जा सकेंगी। इसके लिए विभाग स्कूलों को पाँच हजार रुपये प्रदान करेगा, जिससे वह बीज, खाद और जरूरत का सामान खरीद सके। किचन गार्डन लगाने के लिए स्कूल में अध्ययनरत विद्यार्थियों के साथ ही उनके अभिभावकों का भी सहयोग लिया जा रहा है। गार्डन की नियमित देखभाल करने की ज़िम्मेदारी विद्यार्थियों और स्कूल परिवार को दी गई है।